हेलो जी गुड मॉर्निंग और फ्रेंड्स जैसे कि पहले व्लाव में कताया था कि मेरे भाई और भावी और पतीची आई हुई है तो जी ये अगले दीन का व्लोग है तो हमने सुबह सुबह ही प्राइट सेचडे को ये बनाई थे ब्रेड रोल और ये दिखिए कटलेट से तो बस जी सारे उठ चुके थे ये है ग्यारवजे का टाइम और सभी ब्रेकफास्ट ले रही है और इदर मैं और भावी मिलकर बना रही है तो ये भावी खिला रही थी और मैं और ये देखिए बच्चों को सरु कर दी थी तो सारे उठ चुकी है बस उठने के बाद जब ब्रेकफास्ट लेंगे फिर रजाईयों की तैटू लगाएंगे और देखिए जी बारा बचके हैं क्योंकि छोटी वाले दिन तो ऐसा ही होता है न और कुछ ये इनकी बेटी सुरती है थोड़ा लेट तो छोटा बच्चा होता है थोड़ा उसके साथ होती है फ्रेंड्स जाओंगी जी मैं बजार क्योंकि ये पहली बार आई है मेरी पती जी तो इसके लिए सोच रही हूं एक ड्रेस लेकर आउंगी तो छोटी सी प्रोब का सोच रही हूं तो जी बस ये दीदी आएगी सफाई करेगी इतने मैं अपना अच्छे से डस्टिंग अगरा कर जाती ह तो चलो रण मील के ऐसा होता है फ्रेंट्स सारा काम हो जाता है तो दोपैर का देखेंगे खाने खुने में क्या बनाती है इतने एक बार हमने देख वास्तों वरस्ती लेग लिया था ब्रेड का तो सेचटे संदे तो ज्यादा ब्रेड पे ही जो रुपता है चाही कोई पैसी रजाय वगरा एक्स्टा उठा कर स्टोरों में रख दी है और यह देखे सारा कुछ दिवान वगरा और बरा हुआ है कपड़ों से और यह बस रेडी हो रही है और यह देखे इदर बस यह ब्रेक्वास्त ले रही है बाब भी रहेगी थी लास्त में और इदर भाई ने कर लिया था और ये इसके विदी के पास बतीजी के बटी है बच्चे और ये देखिए बोलू मोलू मूह में अपना निक फुलसा ले रखा है और इसको भी इसकी आदक पड़ी हुई है इससे छीन लो तो ये रोने लग जाती है बस और इदर देखिए दूब बहुत अच चुट-चुटी आखिए इसकी खुली नहीं रही जारा दूप को देखकर तो बस जी इदर मैं आप सुखाओंगी कपड़े बगएर और फिर जाओंगी दुपैर में मार्केट तो ये देखिए बच्चे भी पूरे खुश हो रही है ये भी और इदर ये चोकलेट लेकर आ पर चुटी है अभी क्योंकि सिर्फ इसने तो मदर फीडी लेनी है और छे मिले बाद यह उपता है जैसे आपको पता ही है बच्चों को दाल का पानी या चाओं वगएरा का पानी तो इदर जी बस मेरे कपड़े वगएरा भी धूर चुके थे तो वो भी मैं सुखा रही और दो दिन से थोड़ा सा फ्योर भी हो रहा है सब बस यह जी मौसम की चेंज की वज़े से है तो अभी सारे बस अंदरी बैठे हैं और मेरे कपड़े वगएरा सुख जाएंगे तो इदर से मंजी खाली हो जाएगी तो सारे बस बार आ जाएंगे दो चार गंटे बार टाइम हो जाएगा तो जी यह देखिए दो बच चुकी है और यह जाड़ो जोड़ो निकालने वाली है बस दीदी आगी है यह निकाल रही है जाड़ो और काफी खिला रहा हुआ पड़ा है क्योंकि छुटी वाले दिन तो बच्चे यह है ना चिप चुपस के पैकेट बोकेट है यह और किचन भी बहुत गंदी हो जाती है और यह देखिए कपड़ों का जोड़ो उस तो वो मे यह देखिए भाई दर बाहर लेटा हुआ है यह बाहर लेट गे थे क्योंकि अंदर से जाड़ो जूड़ो है क्यों पंखा वगएरा चलेंगे फर्श वगएरा सूखता नहीं आजकल थोड़ा सा आई है तो यह देखिए कितना पूड़ा निकल चुका है अभी फिलाल मैं स चोटी चोटी दो फ्रोकें थी मुझे बहुत जादा पुसंद लगी वो थी नैट में तो फिर मैंने ले ली और यह देखिए बस यह बढ़िया हुआ मुझे तो यूँ था कि मैं जाकर खाना खिलाना है जल्दे चल्दी कर रही थी बट बाबी ने सब को खाना बच्चों क खेला था मेरा भी टाल दिया था तो चलो मेरी थोड़ी से टेंशन काम हो गई तो बस जी यह दिखें चोटी चोटी फ्रोकें यह लटी हुई है सोरी है लूगलू मुगलू तो यह था जी आज का व्लोग आए होफ आपको यह मेरा व्लोग आज का अच्छा लगा हो झाल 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 झाल